तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग 10th class के उर्दू का जो चैप्टर नंबर 2 है, जिसका नाम है Bhabijaan, और जो कि मैं आप लोग को ये चैप्टर ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ इसके पहले वाले वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में हम लोग इस चैप्टर का सारा ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव क्वेश्चन का सोल्यूशन करने वाले हैं, यानी कि टोटल सोल्यूशन होगा। ठीक है, तो चलिए फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और अगर आप लोग चैप्टर 2 नहीं पढ़े हैं तो ज़रूर पढ़ लीजिएगा Bhabijaan नाम का चैप्टर, उसी से ये क्वेश्चन उठाया जाएगा, ऑब्जेक्टिव होगा और सब्जेक्टिव होगा। अगर आप लोग चैप्टर पढ़े रहेंगे तो सारे क्वेश्चन का आंसर आप लोग खुद से ही दे पाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहला सवाल जो कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, सबसे पहले मारूजी सवालात यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करेंगे, उसके बाद से हम लोग सब्जेक्टिव क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो देखिए सबसे पहला सवाल है कि सुहैल अज़ीमाबादी के बचपन का नाम क्या था। मैं आप लोग को बताई थी, चैप्टर पढ़ा रही थी तो, कि सुहैल अज़ीमाबादी के बचपन का नाम था मुजीबुर रहमान। देखिए ऑप्शन ए में ही दिखाई दे रहा है, इसको टिक कर दीजिए फटाफट। देखिए दूसरा क्वेश्चन, अगर आप लोग चैप्टर पढ़े हैं तो सारे क्वेश्चन का आंसर आप लोग खुद से दे पाएंगे। सुहैल अज़ीमाबादी की पैदाइश कब हुई? 1911 में हुई थी, ये भी मैं आप लोग को बताई थी। फटाफट लगाते चलिए, मेरे लगाने से पहले, मेरे आंसर सही बताने से पहले आप लोग खुद से ही बताना स्टार्ट कीजिए और खुद से बताइए और देखिए कि आप लोग सही आंसर बता पा रहे हैं कि नहीं। ठीक है, सुहैल अज़ीमाबादी के पहले अफसानवी मजमुआ का नाम क्या है? वो है चार चेहरे। Option number C is the right answer. Sohail Azimabadi का इंतकाल कब हुआ? तो उनका इंतकाल हो गया था 1980 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर ए हो गया बिल्कुल सही जवाब। सुहैल अज़ीमाबादी का कौन सा अफसाना आपके निसाब में शामिल है? वो है Bhabijaan. सुहैल अज़ीमाबादी की पैदाइश कहाँ हुई? पटना में हुई थी। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है मुख्तसर तरीन सवालात यानी कि अति लघु उत्तरीय प्रश्न। सबसे पहला सवाल, सुहैल अज़ीमाबादी कहाँ पैदा हुए? तो पटना में पैदा हुए थे। उनके बचपन का नाम तो सैयद मुजीबुर रहमान था। सुहैल अज़ीमाबादी के अफसानी मजमुआ, पहला अफसानी मजमुआ यानी कि पहला कहानी का किताब का नाम क्या था और वह किस साल शाये हुआ? तो उसका नाम था चार चेहरे, जो कि आज़ादी के बाद शाये हुआ था। सुहैल अज़ीमाबादी की इब्तदाई तालीम किस मदरसे में हुई? तो वो इब्तदाई तालीम जो है ना पटना के एक मदरसे में हुई थी। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है मुख्तसर सवालात यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न। रुकैया भाभी के जिस देवर का किरदार कहानी में पेश किया गया है उसका नाम क्या था? तो कहानी रुकैया भाभी में रुकैया भाभी के जिस देवर का किरदार पेश किया गया है उसका नाम अख्तर था। रुकैया भाभी के देवर का नाम अख्तर था, जिसे रुकैया भाभी दिलो जान से चाहती थी और उसके साथ बच्चों जैसा मुशफ़िकाना बर्ताव करती थी। अख्तर का किरदार बहुत ही मानी खेज़ और मुस्बत पहलू का हामिल है। तो हो गया, कितना अच्छे तरीके से आंसर लिखा गया, इसी तरह आप लोगों को भी लिखना है। आगे बढ़ते हैं, दूसरा सवाल कि रुकैया भाभी के शौहर को बार बार क्यों जेल जाना पड़ता था? तो रुकैया भाभी के शौहर को बार बार इसलिए जेल जाना पड़ता था क्योंकि वह एक सियासी आदमी थे, पॉलिटिशियन थे। उस वक्त तहरीक आज़ादी जो थी, तहरीक जदोजहद आज़ादी ज़ोरों पर थी। उन पर कई सियासी मुकदमात चल रहे थे। एक मुकदमे में जेल जाते थे, जेल से जैसे ही निकलते थे किसी दूसरे मुकदमे में उनको सज़ा हो जाती थी, इसलिए वो बार बार जेल जाते ही रहते थे। देखिए कितने खूबसूरत अंदाज में आंसर लिखा गया। आप लोगों को भी, आप लोग चाहें तो इससे भी और अच्छे तरीके से, इससे भी और ज़्यादा खूबसूरत अंदाज में लिख सकते हैं, तो लिखने की ज़रूर कोशिश कीजिएगा। चलिए तीसरा सवाल कि रुकैया भाभी किस लड़की की तालीम का खर्च खुद बर्दाश्त खुद बर्दाश्त करती थी और क्यों? रुकैया भाभी जो है ना किस लड़की का तालीम का खर्च यानी कि पढ़ाई लिखाई का खर्च खुद उठाती थी और क्यों? तो देखिए जवाब में लिखा है, वह एक शमी नाम की गरीब लड़की थी जिसकी तालीम का खर्च रुकैया भाभी खुद बर्दाश्त करती थी। गुर्बत के बावजूद भी शमी को पढ़ने का बहुत ज़्यादा शौक़ था। उसके वालिदैन उसकी तालीमी अखराजात के मुहतमिल नहीं थे, इसलिए रुकैया भाभी की शक्ल में अल्लाह ताला उसकी तालीम का ज़रिया पैदा कर दिया। और रुकैया भाभी एक मुकामी कॉलेज में लेक्चरर थी, उन्होंने शमी की तालीम अखराजात का ज़िम्मा ले लिया। वह दूसरों की वह दूसरे ज़रूरतमंदों की भी इसी तरह मदद किया करती थी। तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। शमी बहुत ज़्यादा गरीब थी, इसीलिए रुकैया भाभी उसके तालीम का खर्चा उठाती थी। अब देखिए चार नंबर सवाल, रुकैया भाभी को सोने की चूड़ियों को क्यों फ़रोख्त करवाना पड़ा? तो देखिए रुकैया भाभी को सोने की चूड़ियों को इसलिए फ़रोख्त करवाना पड़ा, आप लोग जानते होंगे क्योंकि ये सारा हर एक चीज़ मैं आप लोग को बता चुकी हूँ और सारा क्वेश्चन देख रहे हैं चैप्टर से उठाया गया है और आंसर आप लोग खुद से ही लिख सकते हैं अगर चैप्टर पढ़े हैं तो। इसीलिए मैं बोलती हूँ सबसे पहले चैप्टर पढ़िए और तब ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव कीजिए, तो मज़ा आ जाएगा आप लोगों को, यूँ चुटकियों में आप लोग आंसर दे पाएंगे। तो रुकैया भाभी को सोने की चूड़ियों को इसलिए फ़रोख्त करवाना पड़ा कि जिस कॉलेज में वो लेक्चरर थी उसी कॉलेज में एक शमी नाम की गरीब लड़की भी पढ़ती थी। उसकी गुर्बत और तालीमी ज़ौक़ देखकर रुकैया भाभी शमी के तालीम तमाम तालीम अखराजात खुद बर्दाश्त करती थी। एक दिन शमी रुकैया भाभी के पास आई और अश्कों से लबरेज़ आंखों से सरापा सवाल बन गई। बहुत इसरार करने पर बोली कि भाईजान को कल एमए की इम्तहान का फॉर्म भरना है और आखिरी तारीख है, पैसे का कोई इंतज़ाम नहीं है। रुकैया भाभी दर्दमंद दिल की मालिक थी, बहुत बहुत मुतासर हुई और अपने सोने की जेवरात को फ़रोख्त करने करके शमी की भाईजान का तालीम करियर बना दिया। वो जो है ना जब आकर शमी बोली कि मेरे भाई का कल एमए का इम्तहान का फॉर्म भरना है, पैसे की कोई इंतज़ाम नहीं है, तो रुकैया भाभी जो है ना अपनी जाकर अलमीरा से अपनी बेटी के लिए दो सोने की चूड़ियाँ खरीदी रहती हैं दो दिन पहले ही, उसी को निकाल कर और ले जाकर शमी को दे देती है और बोलती है कि जाओ इसको फ़रोख्त करवा लेना है और इससे जो भी पैसा मिलेगा अपने भाई के एमए का फॉर्म भर देना। तो इसीलिए रुकैया भाभी जो है ना अपने सोने की चूड़ियों को दे दी शमी को और उनको फ़रोख्त करवाना पड़ा। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। पाँच नंबर सवाल कि रुकैया भाभी को जब फुर्सत मिलती थी तो अपना शौक़ पूरा करने के लिए वो कौन सा काम करती थी, ये भी मैं आप लोगों को बताई हूँ। रुकैया भाभी फुर्सत के औकात में अपनी इल्मी शौक़ पूरा करने के लिए अपने अहबाब और शागिर्दों को ख़ुतूत लिखा करती थी। मकतूब अलैह में बहुत से ऐसे अफराद थे।
जो नए लिखने वाले थे और मजमून नवीसी व दीगर तहरीर से मुताल्लिक़ रुक़ैया भाभी से मशवरे तलब करते थे। रुक़ैया भाभी नायत पाबंदी और ज़िम्मेदारी के साथ साथ ख़ुतूत का भी जवाब दिया करती थी। ख़ुतूत नवीसी के अलावा कॉलेज के तलबा से ज़ाती दिलचस्पी थी और उनकी ज़ाती हालात मालूम करती रहती थी। तो रुक़ैया भाभी जब दिन भर के सभी कामों से इनको जब भी भी फुर्सत मिलती थी तो ये अपने ख़ुतूत लिखा करती थी, अपने शागिर्दों को, अपने अपने लोगों को ये ख़त यानी कि लेटर लिखा करती थी। याद रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछ देता है कि रुक़ैया भाभी को जब फुर्सत मिलती तो वो वो अपना शौक़ पूरा करने के लिए क्या करती थी, तो ख़ुतूत लिखा करती थी। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है तवील सवालात यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, जिसका है बहुत ही लंबा लंबा आंसर होता है, यानी कि पाँच नंबर वाला क्वेश्चन। सबसे पहला क्वेश्चन कि रुक़ैया भाभी का सरापा कम अज़ कम दस जुमलों में तहरीर कीजिए। अब यहाँ पर रुक़ैया भाभी के बारे में आप लोगों को दस जुमले में बताना है। देखिए जवाब में लिखा है, रुक़ैया भाभी की सब रोज़ का मामूल यह था कि वह सुबह सवेरे बेदार होकर घरेलू कामों में मसरूफ़ हो जाती थी। एक दिन एक उनका वह ज़माना था जब चार पांच दाइया और नौकर हुआ करते थे, लेकिन एक अब उनका ज़माना है जब उनके पास सिर्फ एक नौकर था जो बाज़ार से सौदा सुल्फ भी लाता था और खाना भी पकाता था। शादी से कबल वो सिर्फ अपनी ज़ात पर हज़ारों रुपए खर्च कर दिया करती थी, लेकिन अब उनके पास रुपए की भी तंगी थी। सिर्फ चार सौ रुपये माहवार कॉलेज से मिलता था और पचास रुपये माहवार एक लड़की को ट्यूशन पढ़ाती थी। गोया यही साढ़े चार सौ रुपये उनकी कुल आमदनी थी। ठीक है, वही बात बताया जा रहा है, ये हर एक चीज़ मैं आप लोगों को बताई भी हूँ। अखराजात की ज़िम्मेदारी पहले से भी ज़्यादा थी, सिर्फ अहल व अयाल के ख़र्च तक महदूद होता तो किसी तरह पूरा भी हो जाता, लेकिन अब रुक़ैया भाभी के अखराजात बढ़ चुके थे। अपने अहल व अयाल के अखराजात के अलावा हर महीने मज़दूरों और तालिब इल्मों की अंजुमनों को भी देना पड़ता था। तो ये लंबा चौड़ा आप लोग आंसर लिख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। चाहे तो आप लोग इसको शॉर्ट भी कर सकते हैं और नहीं तो आप लोग पूरा लिख सकते हैं। ठीक है, देखिए दूसरा सवाल कि रुक़ैया भाभी के किरदार को एक मिसाली किरदार बनाकर सुहैल अज़ीमाबादी ने कारी को हौसला देने का काम किया है, इस ख्याल से आप किस हद तक इत्तफ़ाक़ करते हैं। यहाँ पर बोला जा रहा है क्वेश्चन कि रुक़ैया भाभी को किरदार बनाकर, रुक़ैया भाभी के किरदार को एक मिसाल बनाकर सुहैल अज़ीमाबादी ने जो पढ़ने वाला इंसान है लोगों को हौसला देने का काम किया है, तो इस ख्याल से आप किस हद तक इत्तेफाक रखते हैं बताना है। तो देखिए जवाब में लिखा हुआ है कि शामिल निसाब अफसाना रुक़ैया भाभी सुहैल अज़ीमाबादी की एक समाजी कहानी है। इस कहानी में सुहैल अज़ीमाबादी ने कहानी के उन्वान रुक़ैया भाभी को एक औरत के किरदार में पेश किया है जो एसार व कुर्बानी और वफ़ादारी की एक बेहतरीन मिसाल है। कहानी जैसे जैसे आगे बढ़ती है रुक़ैया भाभी के लिए कारी के दिल में एहतराम का जज्बा बढ़ता चला जाता है। बोला जा रहा है कि कहानी जैसे जैसे आगे बढ़ती है ना, जो पढ़ने वाला है ना, पढ़ने वाले के दिल में रुक़ैया भाभी के लिए एहतराम सम्मान का जो जज्बा है और बढ़ते चले जाता है। ठीक है, पूरी कहानी में रुक़ैया भाभी की शख्सियत एक रोशन चिराग की तरह नज़र आती है। उनके मिसाल उनकी मिसाल एक जलते हुए शमा की तरह है जो रात भर जलती और पिघलती रहती है और एक वक्त ऐसा आता है कि उसका वजूद ख़त्म हो जाता है, लेकिन उस शमा की रोशनी कितने तारीक के जहन को मुनव्वर कर देती है। मतलब रुकैया भाभी की मिसाल एक जलते हुए शमा की तरह है जो खुद जलती और पिघलती रहती हैं लेकिन दूसरों को रोशनी देती हैं। ठीक है, और एक वक्त ऐसा भी आता है जब उनका वजूद ख़त्म हो जाता है, लेकिन उनकी रोशनी से सभी का जिस मतलब अंधेरा का जो जहन है वो मुनव्वर, अंधेरा जो तारीक के जहन को मुनव्वर कर देती है, यानी कि अंधेरे के जहन को मुनव्वर कर देती है। तो ये लास्ट में आप लोग लिख सकते हैं, लंबा चौड़ा है ये, आप चाहें तो पूरा लिख सकते हैं, नहीं तो शॉर्ट कर सकते हैं। चलिए तीसरा सवाल देखिए, तीसरा सवाल मैं पढ़ देती हूँ। हाँ, सुहैल अज़ीमाबादी उर्दू के किस अफसाना निगार से बहुत ज़्यादा मुतासर थे और क्यों? सुहैल अज़ीमाबादी उर्दू के किस कहानी लिखने वाले राइटर जो हैं, अफसाना निगार उनको बोला जाता है, जो अफसाना लिखता है उसको क्या कहते हैं, अफसाना निगार। तो सुहैल अज़ीमाबादी उर्दू के किस अफसाना निगार से बहुत ज़्यादा मोटिवेट थे और क्यों? तो देखिए जवाब में लिखा है, सुहैल अज़ीमाबादी प्रेमचंद की शख्सियत और उनकी अफसाना निगारी से बहुत हद तक मुतासर थे। सुहैल अज़ीमाबादी किस अफसाना निगार से मुतासर थे? तो वो थे प्रेमचंद, याद रखिएगा। प्रेमचंद की शख्सियत से बहुत ही ज़्यादा ये मोटिवेट थे, क्योंकि प्रेमचंद ने पहली बार अपने अफसानों में हिंदुस्तान की देहाती माहौल को मौजू बनाया। कारण भी बता दिया गया है, यहाँ पर पूछा गया था किस अफसाना निगार से ज़्यादा मुतासर थे और क्यों, तो वो थे प्रेमचंद। और क्यों मुतासर थे सुहैल अज़ीमाबादी? क्योंकि प्रेमचंद ने अपनी प्रेमचंद ने पहली बार अपने अफसानों में हिंदुस्तान के देहाती माहौल को मौजू बनाया था। कसीर आबादी गांव में रहने की वजह से हिंदुस्तान का असल तहज़ीब और मुआशरा का मरकज़ गाँव को ही तस्लीम किया गया है। चुनांचा प्रेमचंद ने पहली बार अपने अफसानों के मौज़ूआत देहाती माहौल से लिए थे। उनके अफसानों के ज़्यादातर वाक़ात और किरदार गाँव से ही मुताल्लिक़ थे। तो ये लंबा चौड़ा आप लोग लिख सकते हैं। यही वजह है कि सुहैल अज़ीमाबादी को प्रेमचंद के फ़न में जिद्दत और फितरत की तरफ झुकाव नज़र आया और प्रेमचंद की शख्सियत से जज्बाती हद तक वो मुतासर हो गए। ये लंबा चौड़ा आप लोग लिख सकते हैं। मैं चाहूँ तो आगे पढ़ भी सकती हूँ, बट पूरा पढ़ूँगी तो बहुत ही लंबा आप बोल सकते हैं वीडियो शूट हो जाएगा। तो आप देख लीजिए, इतना लंबा चौड़ा लिखना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, एक मिनट पढ़ ही देती हूँ मैं। यहाँ तक तो मैं पढ़ दी। जज्बाती हद तक मुतासर हो गए। सुहैल अज़ीमाबादी ने ज़िंदगी भर उर्दू की तरवीज़ और इशाअत का काम किया। <laughs> छोटा नागपुर के आद आदिवासी, देख रहे हैं, छोटा नागपुर के आदिवासी इलाके में पाँच सालों तक सुहैल अज़ीमाबादी का क़याम इसी सिलसिले में कड़ी थी। सुहैल खुद भी पैदाइशी एतबार से ज़मींदाराना माहौल से ताल्लुक़ रखते थे और ज़मींदारों के मुज़ालिम को भी अच्छी तरह समझते थे। चुनांचा सुहैल अज़ीमाबादी जो है ना, अक्सर व बेशतर अफसाने ज़मींदारों के लिए मुज़ालिम के मुज़ालिम के ख़िलाफ़ मज़दूरों के एहतजाज और उनके हुकूक़ से मुताल्लिक़ होते थे। छोटा नागपुर के क़याम ने इस ज़हीनियत इस ज़हनियत को तेज़ तर कर दिया और वहीं उनके अफसानों के मौज़ूआत भी मुतअय्यन हो गए। ये आप लोग लिख सकते हैं। लंबा चौड़ा आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, अफसाना Bhabijaan के किस किरदार ने आपको सबसे ज़्यादा मुतासर किया और क्यों? तो Bhabijaan के उन्वान से निसाब में शामिल अफसाना सुहैल अज़ीमाबादी का एक बेहतरीन अफसाना है। यहाँ पर क्वेश्चन क्या पूछा गया है, जो अफसाना Bhabijaan है इस अफसाने में, इस अफसाने के किस किरदार ने, किस कैरेक्टर ने आपको सबसे ज़्यादा मोटिवेट किया और क्यों? तो वही जवाब यहाँ पर लिखा गया है कि Bhabijaan के उन्वान से निसाब में शामिल अफसाना सुहैल अज़ीमाबादी का एक बेहतरीन अफसाना है जिसमें रुक़ैया भाभी मरकज़ी किरदार की हैसियत से सामने आती हैं। उनके किरदार की अज़मत का सही अंदाज़ा उनकी मसरूफ़ियात से होता है, यानी जब वह सुबह को बेदार होती तो पहले अपने बच्चों को खिला पिला करके स्कूल भेजती, फिर खुद भी नहा धोकर तैयार होती, फिर हाजतमंदों से मिलने का सिलसिला जो है ना शुरू हो जाता। ठीक है, ये लंबा चौड़ा आप लोग लिख सकते हैं। ये आप लोगों को अपने हिसाब से बताना है कि Bhabijaan नाम का जो अफसाना है ना, इसमें कौन सा किरदार, कौन सा कैरेक्टर आपको सबसे ज़्यादा मोटिवेट किया और क्यों। वो तो अख्तर भी हो सकता है, वो आप बोल सकते हैं अख्तर का जो भाई है नन्हे भाई, वो भी हो सकता है। आप लोगों के हिसाब से ही अपने हिसाब से बताना है, लेकिन आप लोगों को जवाब में क्या लिखना है, अफसाना Bhabijaan ये जो है इस अफसाने में सबसे ज़्यादा मोटिवेट किया है रुकैया भाभी। रुकैया भाभी का किरदार सबसे ज़्यादा लोगों को मोटिवेट किया है, मुतासर किया है। तो जिस तरह यहाँ पर आंसर लिखा है इस तरह लंबा चौड़ा आप लोग लिख सकते हैं। चलिए फटाफट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव आपके स्क्रीन के ऊपर है कि सुहैल अज़ीमाबादी के बारे में अपने उर्दू के उस्ताद से मदद लेकर कम अज़ कम दस जुमले तहरीर करें। यहाँ पर सुहैल अज़ीमाबादी के बारे में आप लोग को लिखना है दस जुमले में। तो और उसके बाद से साथ ही यह भी तहरीर करें कि उनके अफसानों के दूसरे मजमुआ का नाम क्या था और वह कब शाये हुआ। और उसके साथ साथ आप लोगों को ये भी लिखना है कि सुहैल अज़ीमाबादी के दूसरे मजमुआ यानी कि दूसरे किताब का नाम क्या था जो कि कहानी का किताब है और वह कब शाये हुआ। चलिए इसका जवाब भी देख लेते हैं। देखिए आंसर लिखा हुआ है कि सुहैल के बचपन का नाम सैयद मुजीबुर रहमान था। शुरू में वह शेर के शेर भी मौज़ू करते थे और सुहैल तखल्लुस रखते थे, इसीलिए दुनिया अदब में वह सुहैल अज़ीमाबादी के नाम से पहचाने गए। सुहैल की पैदाइश उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में पटना में हुई। वह एक ज़मींदार ख़ानदान ज़मींदारा ज़मींदार घराने से ताल्लुक़ रखते थे। सुहैल जब एक साल के थे तो उनकी माँ की साया से वह मरहूम हो गए। चुनांचे उनकी परवरिश नानिहाल में हुई और वहीं एक उस्ताद की इब्तदाई तालीम हासिल की। गरचा आपका आबाई वतन पटना के मुज़ाफ़त में शाहपुर भदौल था, लेकिन पटना में मुस्तकिल क़याम की वजह से पटना के ही होकर रह गए। तो ये लंबा चौड़ा आप लोगों को आंसर लिख देना है। सबसे पहले आप लोगों को सुहैल अज़ीमाबादी के बारे में बताना था, तो यहाँ पर लंबा चौड़ा सुहैल अज़ीमाबादी के बारे में बता दिया गया है। और देखिए यहाँ पर बताया गया है कि सुहैल के अफसानों का दूसरा मजमुआ यानी कि सुहैल अज़ीमाबादी की कहानी की किताब का कहानी का जो दूसरा किताब है उसका नाम है अलाव। अफसानों का दूसरा मजमुआ का नाम क्या है? अलाव, जिसकी इशाअत उनकी ज़िंदगी में ही हो चुकी थी, मतलब जब वो ज़िंदा थे तभी उन प्रकाशित कर, कर दिया गया था ये अफसानों का दूसरा मजमुआ, यानी कि कहानी का दूसरा किताब। क्या नाम है? अलाव, याद रखना है। तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। और यहाँ पर हो जाता है total objective, objective plus subjective question complete. Total मैं आप लोगों को सोल्यूशन करा दी। चैप्टर टू पूर्ण रूप से यहाँ पर कंप्लीट हो गया, क्योंकि इसके पहले वाले वीडियो में चैप्टर टू का कंटेंट मैं आप लोगों को पढ़ा दी थी और इस वीडियो में ऑब्जेक्टिव और Subjective कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पर अब आप लोग को समझ में आ गया होगा कि पूर्ण रूप से चैप्टर टू जो है ना Bhabijaan, वो फाइनली कंप्लीट हो जाता है। तो कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक तो बनता है, फटाफट लाइक करें वीडियो को और उसके बाद से शेयर कर दें चारों तरफ अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। और उसके साथ साथ आप लोगों को, अगर आप लोग चैनल पर नए आए हुए हैं ना तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए अब इसके अगले वीडियो में मिलेंगे चैप्टर थ्री के साथ। चैप्टर थ्री का कंटेंट मैं इसी तरह पढ़ा दूंगी। सबसे पहले आप लोग चैप्टर थ्री पढ़ेंगे और उसके अगले वीडियो में चैप्टर थ्री का भी ऑब्जेक्टिव और Subjective होगा, ठीक है। तो आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।